दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस प्यारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मैं आपका सर मिस्टर डी कुमार इस वीडियो में इंटर एडमिशन हेतु जो 1st merit list जारी होगा उसी के संदर्भ में ये सूचना बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि इंटर नामांकन को प्रथम सूची सात को होगी जारी। जहाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पूर्व में जो सूचना मिला होगा उसके अंतर्गत इंटर एडमिशन के लिए जो 1st merit list जारी होना था वो चार ही अगस्त को जारी होना था, लेकिन किसी कारणवश अब चार अगस्त को ये जारी नहीं होने जा रही है। अब ये जो नामांकन की प्रथम सूची जो है ये सात अगस्त को जारी होगी। तो इसके संदर्भ में कुछ सूचना दी गई है जो मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि आपको हर एक आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन अप टू डेट मिलती रहेगी और आप इसी तरह से इंटर एडमिशन से जुड़ी हर एक इन्फॉर्मेशन अप टू डेट पाते रहेंगे। तो यहाँ पे जो स्पष्ट रूप से Bihar Board ने इन्फॉर्मेशन जारी किया है उसमें बताया है कि Bihar Board बोर्ड द्वारा इंटर नामांकन को लेकर प्रथम चयन सूची सात अगस्त को जारी किया जाएगा। पहले यह सूची चार अगस्त को जारी होनी थी। Bihar Board ने अपरिहार्य कारण बताते हुए सूची जारी करने को नई तिथि निर्धारित की है। अब यहाँ पे दिया गया है कि चयन सूची में जिन छात्रों को कॉलेज या स्कूल आवंटित होगा उन्हें उन कॉलेज या स्कूल में नामांकन लेना होगा। देखिए, जो भी स्कूल या कॉलेज आपको आवंटित किया जाएगा, आपको अलॉटमेंट होगा, उसमें आपको एडमिशन लेना ही होगा। प्रथम चयन सूची में चयनित छात्रों को सात से बारह अगस्त तक स्पष्ट कर दिया है कि सात से लेकर बारह अर्थात पाँच से छः दिनों का समय आपको दिया जाएगा। सात से बारह अगस्त तक नामांकन लेना अनिवार्य है। ज्ञात हो कि इंटर नामांकन के लिए पैंतीस सौ चौंसठ कॉलेज और स्कूल के लिए सत्रह लाख सीटें आवंटित है। टोटल जो सीट्स हैं वो सेवनटीन लैक्स सीट जो है वो अवेलेबल है। अब यहाँ पे है कि इस बार शिक्षण संस्थान के साथ सीटें भी बोर्ड ने बढ़ाई है। स्कूलों में ऑफलाइन नामांकन लिया जाएगा, मतलब ऑफलाइन कहने का मतलब आप स्कूल में जाकर आप जो है नामांकन ले पाएंगे। अगर आपका 1st merit list में नाम आता है तो आप मेरिट लिस्ट का जो है प्रिंट आउट निकाल लेंगे। उसके बाद आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स होगा, जैसे आपको मैं बता दूं टेंथ का मार्कशीट, फिर आपका एसएलसी, उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन, आधार कार्ड, तो ये सभी चीज़ें आपको देनी होगी। तो इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बता दूंगा कि बना दूंगा कि क्या-क्या चीज़ें आपको कॉलेज में लेकर जानी होगी एडमिशन के लिए। यहाँ पे बांकीपुर गर्ल्स हाई स्कूल की प्राचार्य मीना कुमारी ने बताया कि ऑफलाइन नामांकन होगा। पाँच अगस्त से नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी। देखिए, पाँच अगस्त नहीं, ये सात अगस्त से नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी। काउंटर तैयार कर लिया गया है। बीएन कॉलेजिएट की प्राचार्य विजय लक्ष्मी ने बताया कि नामांकन पाँच अगस्त से ऑफलाइन होगा। देखिए, यहाँ पे कुछ कुछ बार बार दिया गया है पाँच अगस्त से, तो कहीं कहीं जो है जैसे सूची आ जाती है तो पाँच अगस्त से जो है कोई कोई कॉलेज जो है नामांकन अपने स्तर से ले रही है। यहाँ पे दिया गया है कि चयन सूची जारी होने के बाद छात्र आकर नामांकन लेंगे। देखिए, पाँच अगस्त से कहा गया, लेकिन चयन सूची आप सभी को पता है सात अगस्त को जारी हो रही है, तो सात अगस्त से ही नामांकन जो है आप जाके ले सकते हैं। हर स्कूल में चार काउंटर बनाए जाएंगे। विज्ञान, कला, वाणिज्य, संकाय के लिए अलग अलग काउंटर होंगे। विज्ञान अर्थात साइंस, कला अर्थात आर्ट्स और वाणिज्य अर्थात कॉमर्स। तो साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स के अलग अलग काउंटर रहेंगे। इससे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो पाएगा। Bihar Board ने सभी कॉलेज और स्कूल को नामांकन के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग रखने का निर्देश दिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, बताया गया है कि Bihar Board अपरिहार्य कार्यानुसूची जो है चार को नहीं जारी हो सका, अब जो है ये सात को जारी होगा। यहाँ पे दिया भी गया है कि सात से बारह अगस्त तक इंटर नामांकन होगा। अब कौन कौन से कागजात आपको लेके जाने होंगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको मैट्रिक का जो मूल अंक पत्र अर्थात मार्कशीट जो होता है वो, उसके बाद SLC, school loving leaving certificate और यहाँ पे मूल कैरेक्टर प्रमाण पत्र, आपको जो है कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा अगर आप किसी अदर बोर्ड से अपना पहले स्टडी कर रहे थे तो। और यहाँ पे है प्रोविजनल सर्टिफिकेट, ये आपको लेके जाना पड़ेगा। तो ये चार डॉक्यूमेंट्स है जो आपको ज़रूरत पड़ेगी एडमिशन के वक्त में। और आपको जो नामांकन की जो सूची जारी की जाएगी अलॉटमेंट लिस्ट, तो उस, उसका जो आप प्रिंट आउट निकाल लेंगे। तो इस तरह से आप एडमिशन ले पाएंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगेगी। मिलते हैं नए वीडियो में इसी तरह के अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय भारत।